To my channel. आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ एक और हेयर केयर वीडियो लेकर आई हूँ। आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि नॉर्मली मैं अपने बालों को वॉश करने से पहले ऐसे क्या कुछ इजी से स्टेप्स फॉलो करना पसंद करती हूँ, जिससे कि मेरा हेयर फॉल कम होता है। अक्सर हम देखते हैं कि बाल धोने के बाद हमारे बालों की झड़ने की प्रॉब्लम बढ़ जाती है, हेयर फॉल थोड़ा सा इंक्रीज हो जाता है। तो ऐसे में आज मैं आपके साथ एक डीआईवाई शेयर करने वाली हूँ, जो मैं हमेशा बालों को वॉश करने से पहले, हेयर वॉश करने से पहले करना पसंद करती हूँ। तो चलिए देखते हैं कि हमें इसके लिए क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत है। हम इसे बनाने वाले हैं बहुत ही आसान तरीके से। मैंने यहाँ पर ड्राइड नीम लीव्स का यूज़ करा है। हमने यहाँ पर कड़वा नीम लिया है, कड़ी पत्ता नहीं लेना है हमें, नीम लीव्स का यूज़ करना है, जो हमारा कड़वा नीम होता है वो। और इसे मैं यहाँ पर पानी में अच्छे से सोक कर कर थोड़ा सा वॉश कर रही हूँ, ताकि जितना भी डर्ट ग्राइम हो उसमें से रिमूव हो जाए, पॉल्यूशन सब इसमें से हट जाए। और अब हम इस नीम से बनाने वाले हैं, इसका फाइन पेस्ट बनाने वाले हैं। थोड़ा सा इसमें पानी ऐड कर कर ब्लेंडर में इसकी फाइन पेस्ट बनाकर तैयार करने वाली हूँ। सो जो हमारा नीम होता है, इसे हमारे बालों पर लगाने से डैंड्रफ की प्रॉब्लम से हमें छुटकारा मिलता है। अगर आपको बालों में बहुत ज़्यादा इचिंग होती है तो हमारे बालों से इची स्कैल्प की प्रॉब्लम कम होती है, डैंड्रफ के अगेंस्ट शील्ड की तरह काम करता है, ड्राई स्कैल्प को स्मूथ बनाता है और बालों को सिल्की शाइनी बनाता है, बालों के ओवरऑल टेक्सचर को भी इम्प्रूव करने का काम करता है। नीम में विटामिन सी भी होता है, जो कि हमारे बालों की ओवरऑल हेल्थ इंप्रूव करता है और बालों को घना बनाने का काम करता है, एंटी फ्रिज की तरह काम करता है। अगर आपके भी बाल काफ़ी ज़्यादा फ्रिजी हैं, फ्लाईवेज हैं, तो आप नीम को यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर ब्लेंडर में नीम को इस तरीके से क्रश कर लिया है, बहुत अच्छे से, काफ़ी अच्छे से मैंने इसे क्रश कर लिया है। और अगर आपके पास फ्रेश नीम का एक्सेस नहीं है तो आप नीम लीव्स को स्टोर कर कर रख सकते हैं, सन ड्राई करें और उसके बाद आप इनका पाउडर बनाकर भी स्टोर कर कर रख सकते हैं। बट मेरे पास यहाँ पे दो तीन दिन पुरानी सन ड्राई करी थी मैंने लीव्स को स्टोर करने के लिए। सो आई थॉट कि मैं आपको वीडियो बनाकर बताऊँ कि हम फ्रेश नीम लीव्स को कैसे यूज़ कर सकते हैं। सेम आप पाउडर के साथ भी कर सकते हैं। दो से तीन चम्मच आपने नीम लीव्स का पाउडर लिया और उसमें एक या दो चम्मच आपने पानी डालकर उसे मिक्स कर लिया, ऐसे भी आप कर सकते हैं। सो अब हमारा यहाँ पे नीम का डीआईवाई बनके बिल्कुल रेडी है। हमने नीम का पेस्ट रेडी करा है और अब मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ हमारा Shampoo, क्योंकि हम इस नीम के वाटर को यूज़ करने वाले हैं अपने बालों की ग्रोथ के लिए, हेयर फॉल को रोकने के लिए। सो आप कोई भी Shampoo का यूज़ कर सकते हैं। ये रेमेडी आपका हेयर फॉल कंट्रोल करने वाली है, हेयर लॉस को कंट्रोल करेगी, बालों में शाइन ऐड करेगी, बालों को ज़्यादा स्मूथ बनाने का काम करेगी, इचीनेस को रिड्यूस करने का काम करेगी, ड्राई बालों की प्रॉब्लम को भी सॉल्व करने में हेल्प करेगी, स्कैल्प से एक्सेस ऑयल को भी एब्जॉर्ब करने का काम करती है। अगर आपका स्कैल्प काफ़ी ज़्यादा ऑयली है तो इस तरीके से अगर आप अपने बालों पर Shampoo करेंगे तो आपके ऑयली स्कैल्प की प्रॉब्लम भी सॉल्व होने वाली है। तो मैंने यहाँ पे एक से दो चम्मच Shampoo का यूज़ करा है। सल्फेट फ्री Shampoo मैंने यहाँ पर लिया है। आप भी कोशिश करें सल्फेट फ्री, पैराबेन फ्री वाले Shampoo का ही यूज़ करें, कम डैमेज होता है उससे हमारे बालों को और हमारा स्कैल्प क्लीन भी होता है।
और ताज़ी हैं तो ताज़ी पत्तियाँ।
सो हमने यहाँ पे नीम और Shampoo को बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है थरली। और चलिए मैं आपको अपने बालों को वॉश करके दिखाती हूँ। इस तरीके से अगर आप अपने बालों को वॉश करेंगे तो आपका हेयर फॉल रुकेगा। आप बाल धोने के बाद आपको लगेगा ही नहीं कि आपने बालों को धोया था।
हेयर फॉल बिल्कुल मिनिमाइज हो जाएगा, बाल घने होंगे और नीम जो होता है एंटीसेप्टिक होता है, एंटी फंगल प्रॉपर्टीज होती हैं, anti bacterial, anti inflammatory properties होती हैं। इतने सारे गुण होते हैं हमारे नीम की लीव्स में। सो, आप नीम को अपने हेयर के रूटीन में ऐड कर कर देखें और पाएं सिल्की, शाइनी, स्मूथ और मैनेजेबल बाल। इसे यूज़ करने से आपके बाल पहले से ज़्यादा बाउंसी बनेंगे, ज़्यादा सिल्की बनेंगे, बालों का टेक्सचर इंप्रूव होगा और नए बालों की ग्रोथ प्रमोट होने में हेल्प मिलेगी। जहाँ पर बाल कम है वहाँ पर नए बाल आना शुरू हो जाएंगे। थरली आपके स्कैल्प को डिटॉक्स करने का काम करता है ये नुस्खा। सो, आप इसे ट्राई कर कर ज़रूर देखें एंड then आप मुझे बताएं कि आप नीम को अपने हेयर केयर रूटीन में कैसे ऐड करते हैं। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलें एंड मेरे चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल के ऊपर मैं काफ़ी सारे beauty D I Ys, homemade videos लेकर आती रहती हूँ। सो।